Palghar की मॉब लिंचिंग की घटना ये बहुत ही गंभीर है। जिस क्रूरता के साथ उनको मारा गया है, मानवता को भी शर्म आए इस प्रकार की ये क्रूरता है। और इसमें सबसे शर्मनाक बात यह है कि पुलिस के सामने इस प्रकार से भीड़ लोगों को मारती है, पुलिस के हाथ से छीनकर मारती है, पुलिस के सामने लाठियां बरसाती है और पुलिस भी कार्रवाई करने को तैयार नहीं। इससे और शर्मनाक बात क्या हो सकती है? कहीं ना कहीं MAHARASHTRA में कानून व्यवस्था लचर हो गई है, कानून व्यवस्था दिखाई नहीं पड़ती, इस प्रकार की अवस्था है। और इसलिए हम मांग करते हैं कि तुरंत इसकी उच्च स्तरीय जांच की जाए। अपराधियों पे तो कार्रवाई करनी ही होगी, लेकिन उसके साथ-साथ जिस प्रकार से पुलिस ने इसमें रोल किया है, क्या पुलिस पर कोई दबाव है कि इस प्रकार से लोगों को एक्ट करने दिया जाए, इसका भी जवाब मिलना चाहिए। और इसलिए मुझे लगता है कि इसकी हाई लेवल इंक्वायरी करते हुए कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए, ऐसी हमारी मांग है।
साधूंची हत्या, क्यों आप चुप बैठे हो? चुप भी कोई बैठा नहीं है। आरोपींचा शोध सुरू केला गेला। सोळा तारखेला रात्री घडलं, सतरा तारखेला जवळपास शंभराच्या आसपास, शंभरापेक्षा जास्त हे आरोपी पकडले गेले, जे आज तुरुंगात आहेत। जाऊन बघू शकता, जाऊन बघू शकता कि जो भी लोग इसमें आग लगाने की कोशिश कर रहे हैं, आग ना लगाए। ये कोई मजहब की बात नहीं है, सिर्फ गलतफहमी जो हुई इस कारण इनकी हत्या हुई, लेकिन इसके बावजूद हम किसी को भी छोड़ने वाले नहीं। याच्यात मी जात पात धर्म बघत नाही। एकतर तिथल्या दोन पोलिसांना आपण ता-, तत्काळ सस्पेंड केलेलं आहे आणि अतुल कुलकर्णी हे जे आपले एक, एक चांगला अधिकारी आपला D G C I D crime, त्यांना त्यांच्या एका नेतृत्वाखाली शोध करायला आपण सांगितलेले आहे। एकतर हा सगळा शोधच सी आय डी क्राईमकडे आपण दिलेला आहे। हे सगळं आपण करतो आहोत आणि गेले काही दिवस तिकडे याची हवा चाललेली आहे की इकडे चोर फिरतात रात्रीचे। याच्यामध्ये पुन्हा एकदा सांगतो की कोणताही धार्मिक, कोणतेही धार्मिक कारण नाही, कोणी तिकडे, अ, धर्माधर्मामध्ये आग लावण्याचं कारण, अ, शोधू नये। मी अत्यंत नम्रपणाने पणाने आणि आत्मविश्वासाने सांगतोय, ह्या सगळ्या गोष्टीमध्ये जे जे कोणी जबाबदार आहेत त्यातले जवळपास सगळे शंभराच्या वरती हे तुरुंगात आहेत। त्यांना अठरा तारखेला कोर्टात हजर केल्यानंतर तीस तारखेपर्यंत पोलीस कोठडी त्यांना मिळालेली आहे। मुख्य म्हणजे ह्यातले पाच जे मुख्य आरोपी आहेत ते आज तुरुंगात आहेत। पुलिस क्या कर रही है, सरकार क्या कर रही है, किया ना, कर रहे हैं, हमने किया, किसी को नहीं बख्शा और किसी को भी हम छोड़ेंगे नहीं।
कि जो भी लोग इसमें गलतफहमी फैलाने की कोशिश करेंगे, कृपा कर कर ऐसा मत करें। मेरी बात अमित शाह जी से भी हुई है, सुबह उनका फ़ोन था, कल योगी जी का भी फ़ोन था और उनको भी मैंने सारी बात समझाई है। अमित भाई ने भी, उनको भी पता है कि यहाँ कोई अगल बगल में ऐसी कोई दूसरे संप्रदाय या मजहब के लोग रहते नहीं है, तो इसमें सांप्रदायिकता की बात है ही नहीं।